प्रदेश सरकार ने Zonal Hospital Mandi में तैनात डॉक्टर पुनीत मल्होत्रा को कैंसर से संबंधित उपचार, दवाइयाँ और कीमोथेरेपी लिखने के लिए अधिकृत किया है। इसके लिए प्रदेश सरकार ने हाल ही में डॉक्टर पुनीत की कैंसर पर फैलोशिप करवाई है। उनके साथ प्रदेश के सात डॉक्टर और हैं जिनसे यह फैलोशिप करवाई गई है। यह फैलोशिप सर्वोदय हॉस्पिटल फरीदाबाद और कैंसर हॉस्पिटल उज्जैन से करवाई गई है। बता दें कि डॉक्टर पुनीत मल्होत्रा सिर्फ पहले से जारी कैंसर उपचार के आधार पर ही दवाइयों और कीमोथेरेपी को आगे जारी रखने के लिए अधिकृत किए गए हैं। इससे पहले कैंसर के मरीजों को दवाइयों और कीमोथेरेपी को जारी रखवाने के लिए टांडा, शिमला, चंडीगढ़ या फिर उस अस्पताल में जाना पड़ता था जहां से उनका उपचार चल रहा होता है, क्योंकि कैंसर की दवाओं को जारी रखने या फिर कीमोथेरेपी लिखने से हर डॉक्टर गुरेज करता है। यह दवाइयां और थेरेपी काफी घातक होती हैं। ऐसे में मरीजों और उनके तीमारदारों को भी भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता था। इसलिए सरकार ने अब इन डॉक्टरों को फेलोशिप करवाकर कैंसर मरीजों को राहत देने का प्रयास किया है। डॉक्टर पुनीत मल्होत्रा देश के सभी नामी कैंसर रोग विशेषज्ञों के साथ हर समय मोबाइल पर डिस्कशन करने के लिए भी अधिकृत किए गए हैं। यदि उन्हें मरीज के विषय पर किसी विशेषज्ञ से राय लेनी पड़े तो वह कभी भी उन्हें फोन करके राय ले सकेंगे। डॉक्टर पुनीत के साथ मंडी, कुल्लू, लाहौल स्पीति, हमीरपुर और बिलासपुर जिलों के कैंसर रोगी आकर सलाह मशवरा कर सकते हैं। डॉक्टर पुनीत ने बताया कि प्रदेश सरकार कैंसर रोगियों के प्रति पूरी तरह से गंभीर है, जिसके तहत ही उन्हें यह फेलोशिप करवाई गई है। हाल ही में सरकार ने कैंसर की बहुत सी दवाओं को भी निःशुल्क कर दिया है। इससे कैंसर ग्रसित लोगों को लाभ मिलेगा।
जैसे कि आप सबको ज्ञात होगा कि पिछले दिनों माननीय मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा कैंसर के मरीजों के उपचार को मुफ्त घोषित किया गया। इसमें उन्होंने 42 दवाइयों को मुफ्त सरकारी संस्थानों में प्रोवाइड करवाने की बात कही। इस संदर्भ में मुझे हिमाचल प्रदेश स्वास्थ्य विभाग के द्वारा फरीदाबाद और उज्जैन में ट्रेनिंग के लिए भेजा गया। मैंने वहाँ पे ट्रेनिंग में फेलोशिप की डिग्री प्राप्त की। अब कैंसर के मरीजों का उपचार हिमाचल प्रदेश में रहते हुए मंडी जोनल अस्पताल में उपलब्ध होगा। मरीजों को बाहरी राज्यों और प्राइवेट अस्पतालों का रुख नहीं करना पड़ेगा, जिससे उनके पैसे और बहुमूल्य समय की बचत होगी। इस संदर्भ में मैं हिमाचल प्रदेश सरकार, स्वास्थ्य विभाग और माननीय मुख्यमंत्री का आभारी हूँ, जिन्होंने मुझे इस पुनीत कार्य के लिए चुना कि मैं लोगों लोगों को अपनी सेवाएँ प्रदान कर सकूँ।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।